हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। तो दोस्तों आज हम शुरुआत कर रहे हैं कि GENERAL RULE क्या है INCOME TAX का। पहले सबसे पहले तो देखिए, GENERAL RULE आपके सामने भी दिया गया है कि income of the previous year assessed in the following year, that is assessment year. GENERAL RULE आपको ये कहता है कि एक पूरे फाइनेंशियल ईयर में जिसमें एक पर्सन अपनी इनकम अर्न करता है उसको प्रीवियस ईयर बोला जाता है, और फिर वो उसी इनकम के ऊपर अपने नेक्स्ट फॉलोइंग ईयर जिसको असेसमेंट ईयर बोलते हैं हम, उसमें वो अपना टैक्स पे करता है उस इनकम के ऊपर। हमने यही समझा है ना, असेसमेंट ईयर प्रीवियस ईयर का मतलब आप जानते हो कि जिस ईयर में आप इनकम अर्न करोगे वो प्रीवियस ईयर है, और जिस मतलब उसके नेक्स्ट ईयर में आप उस इनकम के ऊपर टैक्स पे करते हो जिसको असेसमेंट ईयर बोला जाता है। तो ये हमारा GENERAL RULE है INCOME TAX का कि पूरे एक साल इनकम आप कमाते हो पूरी, और जो इनकम आपने कमा ली उसके नेक्स्ट फॉलोइंग ईयर में सरकार आपसे टैक्स ले लेती है, जिसको, जिस ईयर को असेसमेंट ईयर बोला जाता है, जिसमें हम टैक्स पे करते हैं उसको असेसमेंट ईयर बोला जाता है। तो एक पूरा साल इनकम अर्न हुई, उसके बाद हमने सरकार को टैक्स पे करा नेक्स्ट ईयर में। तो वही चीज़ है यहाँ पे कि GENERAL RULE आपको ये कह रहा है कि सेम ईयर में टैक्स सेम ईयर में क्या नहीं होता, यहाँ पे टैक्स कलेक्ट नहीं करती सरकार, आपसे टैक्स नहीं लेती सरकार, तो सेम ईयर में ये सारी प्रोसेस नहीं होती। पर अब मैं आपको कुछ एक्सेप्शंस बताने वाला हूँ इस GENERAL RULE की, जिससे आपको ये पता चलेगा कि कुछ ऐसे पांच केसेस बताए गए हैं जिसमें आपसे सरकार सेम प्रीवियस ईयर में, यानी सेम ही ईयर में जिसमें आप इनकम अर्न कर रहे हो उसी ईयर में आपसे टैक्स ले लेगी, या फिर उसी ईयर में आपको सरकार को टैक्स पे करना पड़ेगा। तो पांच ऐसी एक्सेप्शंस है GENERAL RULE की, पांच ऐसे केसेस हैं जिसमें आपको सरकार को नेक्स्ट ईयर के बदले में जिस पीवाई में आप इनकम अर्न कर रहे हो उसी पीवाई में ही टैक्स देना पड़ेगा। आपसे, आपके लिए वेट नहीं करेगी सरकार नेक्स्ट असेसमेंट ईयर की, उसी सेम पीवाई में आपको सरकार को टैक्स देना पड़ेगा इन पांच केसेस में। तो वही एक्सेप्शंस आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कौन सी है वो केसेस और कौन सी है वो एक्सेप्शन GENERAL RULE की। शुरू करने से पहले अगर आप में से किसी भी स्टूडेंट को कोई commerce सब्जेक्ट से रिगार्डिंग notes की रिक्वायरमेंट है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जाकर notes ले सकते हैं, लिंक आपको चैनल का वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप में से किसी भी स्टूडेंट को कोई commerce सब्जेक्ट में कोई प्रॉब्लम फेस करी जाती है, कोई थ्योरी सब्जेक्ट है, कोई प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, तो हम आपको online classes भी प्रोवाइड करते हैं। तो उसके रिगार्डिंग फ्लेक्सिबल टाइमिंग्स अवेलेबल हैं, रीजनेबल रेट्स पे classes मिलती हैं, डिटेल्स आपको सारी classes की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। अब सबसे पहली मेन एक्सेप्शन क्या है इस केस के अंदर, तो देखिए SECTION 172 ने बताया कि जो शिपिंग बिजनेस है नॉन रेजिडेंट का, वो सबसे पहले इसमें आएगा। मतलब नॉन रेजिडेंट अगर इंडिया के शिपिंग बिजनेस में मतलब काम कर रहा है और उसको इंडियन इनकम अर्न हो रही है, यानी ये सेक्शन आपको बताता है कि अगर कोई नॉन रेजिडेंट कोई ऐसी इनकम अर्न कर रहा है जो इंडिया में है शिपिंग बिजनेस, तो वो इनकम उसके लिए टैक्सेबल मानी जाएगी उसी सेम फाइनेंशियल ईयर के अंदर जिसमें वो ये इनकम अर्न कर रहा है। मैं दोबारा से एक बार बताता हूँ अच्छे से कि shipping business of non resident का मतलब है कि ये जो सेक्शन है 172, ये आपको ये कहता है कि अगर कोई नॉन रेजिडेंट इंडिया के किसी, इंडिया के शिपिंग बिजनेस से कोई इनकम अर्न कर रहा है, वेदर वो किसी पैसेंजर्स को इधर उधर लेके जा रहा है और वेदर वो किसी सामान को इधर उधर लेके जा रहा है या कोई मेल इधर उधर पहुंचा रहा है, अगर उसको इंडिया के शिपिंग बिजनेस से कोई पैसा मिलता है तो जिस फाइनेंशियल ईयर में उसको वो पैसा मिलेगा इंडियन, इंडियन शिपिंग बिजनेस से, उसी फाइनेंशियल ईयर में उसको अपनी कंट्री में वापस जाने से पहले सरकार को टैक्स पे करना पड़ेगा। मेरे कहने का मतलब है ये पहली ऐसी कंडीशन है, पहला ऐसा केस है जिसमें उसको उसी सेम फाइनेंशियल ईयर में क्या पे करना पड़ेगा, टैक्स पे करना पड़ेगा इंडियन गवर्नमेंट को। तो कोई भी ऐसा नॉन रेजिडेंट, कोई भी ऐसा नॉन रेजिडेंट अगर वो इंडिया के शिपिंग बिजनेस में से कोई इनकम अर्न करता है और उसने वापस जाना है अपनी फॉरेन कंट्री में, तो जिस फाइनेंशियल ईयर में उसको इनकम अर्न होगी और एक वैल्यूएबल अमाउंट है अगर वो, तो उसको उस, उसको उस अमाउंट के ऊपर सरकार को टैक्स पे करना पड़ेगा उसी फाइनेंशियल ईयर में अगर वो अपनी कंट्री में वापस जाना चाहता है तो। मतलब वो तब तक वापस नहीं जा सकता, तब तक वो इंडिया से डिपार्ट नहीं कर सकता जब तक वो इंडियन गवर्नमेंट को उस इनकम के ऊपर टैक्स पे नहीं कर देता उसी फाइनेंशियल ईयर में जिसमें उसने वो इनकम अर्न करी है। अब सर टैक्स रेट कितना लगेगा उसकी इनकम के ऊपर? 7.5%, 7.5% यानी जितनी भी वो इनकम अर्न कर रहा है, जितनी भी उसने gross amount of income earn करी होगी, उस ग्रॉस अमाउंट के ऊपर उसको सरकार को उस टोटल इनकम का इंडियन गवर्नमेंट को 7.5% उस इनकम का एज अ टैक्सेबल अमाउंट देना पड़ेगा। जब तक वो ये अमाउंट उसी फाइनेंशियल ईयर में जमा नहीं करवाता तब तक वो इंडिया से डिपार्चर नहीं कर सकता, तब तक वो अपनी कंट्री में वापस नहीं जा सकता। तो ये ध्यान रखना है कि जिस फाइनेंशियल ईयर में भी वो इनकम अर्न करेगा इंडियन बिजनेस से, इंडियन शिपिंग बिजनेस से, उसी फाइनेंशियल ईयर में इंडियन गवर्नमेंट उससे 7.5 टैक्स ले लेगी, 7.5% उसकी इनकम के ऊपर टैक्स ले लेगी। अगर वो नहीं दे रहा है या डिले करता है, जितनी देर तक वो पे नहीं करेगा तब तक वो इंडिया के शिपिंग मतलब इंडिया से अपनी कंट्री के लिए डिपार्चर नहीं कर सकता। तो ये है पहला केस, ठीक है। तो 7.5% टैक्स लगाया जाता है इस केस में और उसी फाइनेंशियल ईयर में लगाया जाता है जिसमें वो इनकम अर्न कर रहा है। जल्दी से इसमें आप एक एग्जाम्पल भी देख लीजिएगा क्या लिखा है। एक फॉरेन कम, एक फॉरेन शिपिंग कंपनी है जिसको 1 करोड़ रुपए मिले हैं, 1 करोड़ रुपीस मिले हैं उसको गुड्स ट्रांसपोर्ट करने के जो इंडियन पोर्ट से उन्होंने फॉरेन डेस्टिनेशन में गुड्स ट्रांसपोर्ट करे हैं, उसके लिए उनको इंडियन शिपिंग एजेंसी ने, शिपिंग बिजनेस ने क्या दिए हैं, वन करोड़ रुपीज़ उनको दिए हैं। तो जो भी फॉरेन शिपिंग कंपनी है जो एज ए एन आर इंडिया में काम करके गई है, उसको अगर वन करोड़ इंडियन शिपिंग बिजनेस ने दिया है, तो अगर वो वापस जाना चाहते हैं अपनी फॉरेन डेस्टिनेशन पे, फॉरेन शिप मतलब फॉरेन कंट्री में वापस जाना चाहते हैं, तो वो तब तक नहीं जा सकते जब तक वो उस साल में, जिस साल में उसको ये वन करोड़ रुपीज़ मिले हैं, जब तक वो उस अमाउंट का 7.5% इंडियन गवर्नमेंट को पे नहीं कर देते, तब तक वो अपनी कंट्री में वापस नहीं जा सकते, तब तक वो इंडिया से डिपैचर नहीं कर सकते। तो बिफोर डिपैचरिंग आपको 7.5% of your total amount, that is one crore का 7.5% यानी साढ़े सात लाख रुपए, मतलब 7.5 लाख रुपीज़ आपको इंडियन गवर्नमेंट सरकार को देना पड़ेगा, तब ही आप वापस अपनी कंट्री में जा सकते हो। ये है सबसे पहला केस, ठीक है जी। सेकेंड है हमारे लिए assessment of the person leaving the India. मतलब अगर कोई पर्सन ऐसा नज़र आ रहा है किसी इंडियन गवर्नमेंट को, सेकंड केस है SECTION 174 आपको ये कहता है कि सपोज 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 अगर कोई ऐसा पर्सन आपको नज़र आ रहा है या असेसिंग ऑफिसर जो होता है ना, अगर उसको कहीं से भी भनक लग जाए कि कोई ऐसा पर्सन जो इंडिया छोड़कर परमानेंटली जा रहा है इस साल के अंदर अंदर, या फिर वो एक ऐसे पीरियड के लिए जा रहा है जो बहुत लंबा टाइम पीरियड है और वो उसके वापस आने की संभावना बहुत लेस है, तो उस केस में जो असेसिंग ऑफिसर है वो रिस्क ना लेते हुए क्या करेगा, उसी साल में उसकी जो इनकम अर्न उसने करी है उस साल, उस साल की उसी इनकम के ऊपर उसको टैक्स लगा के जाने दे देगा। यानी नेक्स्ट असेसमेंट ईयर तक उसको वेट नहीं करना पड़ेगा या उसकी वेट नहीं की जाएगी कि वो आएगा तो टैक्स दे देगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा। अगर कोई पर्सन परमानेंटली जा रहा है या कुछ लंबे समय के लिए बाहर जा रहा है, किसी फॉरेन कंट्री में जा रहा है, तो देश छोड़ने से पहले, इंडिया की कंट्री लीव करने से पहले जो असेसिंग ऑफिसर है वो उसी साल में जिस साल में उसने वो इनकम अर्न करी और उसी साल में जिस साल में वो वापस जा रहा है, मतलब बाहर जा रहा है, उसी साल में वो उससे क्या ले लेगा, टैक्स ले लेगा। यानी उसकी जो इनकम के ऊपर असेसमेंट है वो उसी पीवाई में कर ली जाएगी जिस पीवाई में उसने इनकम अर्न करी कर रहा है या जिस जिस साल में उसने इनकम अर्न करी है। ठीक है जी, तो ये सेकंड केस है। इसमें भी अगर एग्जांपल दी जाए तो सपोज करो एक इंडिविजुअल है, वो इंडिया में काम कर रहा है और उसका प्लान बन गया परमानेंटली सितंबर 2024 को कहाँ जाने का, बाहर किसी एक कंट्री में जाने का, सपोज यूएस जाने का। तो अब वो यूएस जाने से पहले यानी सितंबर तक की जितनी अमाउंट उसने अर्न करी है, यानी एक अप्रैल 2024 से लेकर सितंबर 2024 तक तो वो इंडिया में रहा है ना, सितंबर को वो बाहर जाएगा परमानेंटली। तो सरकार कहती है कि हम नेक्स्ट ईयर तक आपकी वेट नहीं करने वाले कि आप जब आओगे तब देख लेंगे, ऐसा नहीं है। आप जब भी वापस मतलब जब भी यूएस जाने वाले होगे तो सितंबर तक की जितनी भी आपने अर्निंग की होगी, जितनी भी आपने इनकम कमाई होगी, उस इनकम के ऊपर आपको हमें टैक्स देकर ही जाना पड़ेगा, नहीं तो आप तब तक वाप-, तब तक इंडिया छोड़कर नहीं जा सकते।
तो ये सेकंड केस है जिसमें आपको असेसिंग ऑफिसर उसी साल में टैक्स लग-, मतलब उसी साल में आपकी असेसमेंट कर देता है जिस साल में आपने पैसा अर्न किया है। और ये केस कौन सा है? जब आप परमानेंटली देश छोड़कर जाने के बारे में सोच रहे हो या फिर एक लंबे समय के लिए आप इंडिया छोड़कर जाने वाले हो। सेकंड केस हो गया, यानी आपको डिपैचर करने से पहले सितंबर तक की सारी जितनी अर्निंग हुई है उसको दिखाना पड़ेगा असेसिंग ऑफिसर को, और जो भी टैक्सेबल अमाउंट बनती होगी वो उसको मतलब वो सरकार को पे करके जानी पड़ेगी, तभी आप जा सकते हो, नहीं तो आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। डन। थर्ड केस आता है असेसमेंट ऑफ एओपी और BOI formed for a particular event. मैंने पिछले लास्ट वीडियो में आपको बताया था एओपी और बीओआई का मीनिंग, तो वहीं से आपको क्लियर करना है कि ये जो SECTION 174 ए बना है ना, ये इसलिए बना है कि अगर कोई पर्सन आपस में एओपी बनाते हैं, ठीक है, एओपी मतलब किसी एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए उन्होंने कोई एओपी बनाया और वो एओपी जब भी वो पर्पस खत्म हो जाएगा तो वो एओपी भी खत्म होने वाला है सपोज, तो सरकार उस एओपी में से जितना पैसा अर्न हुआ है उसके लिए वेट नहीं करेगी कि अगला साल आएगा तो हम उससे टैक्स ले लेंगे। अगर उनको नज़र आ जाता है कि जो एओपी सिर्फ एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए बना था और वो उसी साल में ख़त्म होने वाला है, उसी साल में डिसॉल्व होने वाला है जिस साल में वो पैसा अर्न कर रहे हैं, तो वो नेक्स्ट ईयर तक वेट नहीं करेंगे। उनको कहेंगे कि अगर आप डिसॉल्व हो रहे हो ना पर्पस ख़त्म होने के बाद, तो डिसॉल्व होते समय ही हमें टैक्स पे कर देना जितना भी अर्न आपने किया है और जितना भी आपका टैक्स बनता है। एग्जाम्पल के साथ समझिएगा ज़रा कि सपोज एक ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स ने एओपी ओपन किया म्यूजिक कॉन्सर्ट के लिए। अब म्यूजिक कॉन्सर्ट आपको भी पता है होते रहते हैं, तो जितना भी पैसा म्यूजिक कॉन्सर्ट के जरिए आपको बनेगा और म्यूजिक कॉन्सर्ट के बाद आपको लगता है कि अगर आपका एओपी बंद हो जाना है, इसके बाद आपका एओपी नहीं रहेगा, तो एओपी बंद होते समय आपको जितना भी पैसा म्यूजिक कॉन्सर्ट से हुआ है उसी साल में, जिस साल में आपने ये पैसा कमाया है, आपको सरकार को उसी साल में उसी समय टैक्स पे करना पड़ेगा। नेक्स्ट असेसमेंट ईयर तक की आप वेट नहीं करोगे, यानी असेसमेंट ईयर तक की आप वेट नहीं करोगे। जिस साल में आपने ये पैसा अर्न करा, जिस साल में भी आपने ये म्यूजिक, म्यूजिक कॉन्सर्ट करा और जिस साल में भी आप डिसॉल्व हो रहे हो और जिस साल में भी आप ये पैसा अर्न कर रहे हो, उसी साल में आपको ये सारा टैक्स पे करके सरकार को डिटेल्स देनी पड़ेंगी और उसी साल में आपकी असेसमेंट की जाएगी। तो कहने का मतलब ये है कि अगर कोई एओपी किसी एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए बनता है और वो उसी साल में डिसॉल्व होने वाला है, तो हम वेट नहीं करेंगे अगले साल की, हम उसी साल में उसको टैक्स लगा देंगे। ठीक है जी, उसी साल में उसकी असेसमेंट कर लेंगे, उसी साल में उसका जो टैक्स बनेगा वो ले लेंगे, हम नेक्स्ट असेसमेंट ईयर तक की वेट नहीं करेंगे। ये थर्ड कंसेप्ट है। फोर्थ कंसेप्ट आपका आता है, फोर्थ केस आता है assessment of the personal likely to transfer the property to avoid the tax. मतलब ये सेक्शन आपको कहता है कि सपोज कोई ऐसा इंडिविजुअल है जो अपनी प्रॉपर्टी को इसलिए बेच रहा है ताकि उसका टैक्स उसको ना लगे, मतलब वो टैक्स अवॉइड कर सके। तो कई बार असेसिंग ऑफिसर को अगर ऐसा नज़र आ रहा है कि कोई ऐसा पर्सन जो ऐसी हरकत कर रहा है कि टैक्स से बचने के लिए स्पेशली उसने सेल करी है, एक फेल, फेक सेल करने की कोशिश करी है या जानबूझकर ट्रांसफ़र करने की कोशिश करी है ताकि उसका टैक्स बच जाए, तो भाई साहब वहाँ पे अगर असेसिंग ऑफिसर को ऐसा नज़र आया तो वो एक्शन के एक्शन ले सकता है, और एक्शन वो इस तरीके का ले सकता है कि वो उसी साल में जिस साल में आपने ये काम करने की कोशिश करी उसी साल में जब आप ये काम कर रहे हो, जब भी आप ट्रांसफ़र कर रहे हो उस प्रॉपर्टी को, उसी साल में उसी समय ट्रांसफरिंग ऑफ प्रॉपर्टी की डिटे-, अ, मतलब फॉर्मेलिटीज़ ख़त्म होने से पहले ही आपसे वो सारा टैक्स वसूल लेगा जो उसके ऊपर बनता है। मतलब ट्रांसफ़र होने से पहले पहले ही अगर उसको नज़र आता है कि आप ये ट्रांसफ़र इसलिए कर रहे हो ताकि आप टैक्स अवॉइड करना चाहते हो, तो वो इस केस में कभी भी रिस्क नहीं लेगा। तो automatically assessing officer next year की वेट नहीं हो, नहीं करेगा। वो जिस साल में भी आप ट्रांसफ़र कर रहे हो स्पेशली इस पर्पज़ के लिए कि आपका टैक्स अवॉइड हो जाए, तो वो इस चीज़ को देखते हुए उसी साल में आपसे टैक्स ले लेगा जिस साल में आप ये ट्रांसफ़र कर रहे हो। तो सेम ईयर में आप जिस साल में ट्रांसफ़र कर रहे हो उसी साल में आपको सरकार को टैक्स पे करना पड़ जाएगा। तो ये भी एक ऐसा केस है। सपोज इसमें एग्जाम्पल के साथ आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि सपोज एक टैक्स पेयर है, वो प्लानिंग कर रहा है कि उसने एक प्रॉपर्टी बेचनी है और भाग जाना है बाहर। अब अपने आप सोचो, कोई बंदा अगर प्रॉपर्टी बेचकर बाहर चला जाए, क्या पता वो इंडिया में आए या ना आए, सरकार को तो मुश्किल हो गई ना यहाँ पे। तो अगर किसी असेसिंग ऑफिसर को ये भनक लगती है कि कोई ऐसा पर्सन जानबूझकर प्रॉपर्टी बेचकर बाहर भाग जाना चाहता है और हमारे पैसे के ऊपर हमें टैक्स नहीं देना चाहता, मतलब जो टैक्स बनता है वो सरकार को पे नहीं करना चाहता, तो उस केस में असेसिंग ऑफिसर उसकी वेट नहीं करेंगे कि वो इंडिया में कब वापस आएगा। वो कहेगा जाने से पहले ही हमें वो टैक्स दे जाओ ताकि हमें हमारा नुकसान ना हो। तो सरकार आपको भागने से पहले ही रोक कर कहेगी हमारा पैसे देकर चले जाओ, मतलब जो प्रॉपर्टी आपने बेची है उसका टैक्स हमें इसी साल में दे जाओ, नेक्स्ट ईयर तक हम आपकी वेट नहीं करने वाले। तो this is the fourth case. आखिरी केस है डिसकंटिन्यूड बिजनेस का। इसका मतलब है कि ये जो सेक्शन आपको कहता है, इसका मतलब है कि सपोज कोई बिजनेस एक ही साल में, मतलब जिस साल में ख़त्म होने वाला है। अब देखो डिसकंटिन्यूड बिजनेस है कि बिजनेस काफ़ी दिनों, काफ़ी सालों से नज़र आ रहा था कि बंद होने वाला है और एक साल में वो नज़र आया कि वो इसी प्रीवियस ईयर में बंद हो जाने वाला है। मतलब सपोज अगर आपको कोई ऐसा बिजनेस प्रोफेशन नज़र आ रहा है जो इस साल में काफ़ी देर तक बंद पड़ा है और उसके चांसेस हैं कि वो बंद हो जाएगा इस साल के ख़त्म होने से पहले ही, तो नेक्स्ट असेसमेंट ईयर तक उसके बिजनेस के चलने की संभावना ही, संभावना ही नहीं है। तो सरकार वेट नहीं करेगी आपसे कि नेक्स्ट ईयर आएगा तो जितना आपने, मतलब जितनी देर तक आपका बिजनेस चलता होगा उतना पैसा आपने जो कमाया होगा उसके ऊपर नेक्स्ट ईयर में पैसा, उस नेक्स्ट ईयर में आपसे पैसे की मतलब टैक्स ले लेंगे, इतना वो वेट नहीं करेंगे। वो कहेंगे कि अगर हमें नज़र आया कि कोई ऐसा बिजनेस बंद हो रहा है जो बहुत अच्छा चल रहा था और काफ़ी दिनों से बंद पड़ा है और उसके बंद होने के चांसेस हैं कि वो इस साल में ख़त्म होने से पहले ही डिसकंटिन्यूड हो जाएगा, तो उस केस में सरकार डिसकंटिन्यूड होने से पहले पहले या डिसकंटिन्यूड के टाइम तक आपसे सारा पैसा ही टैक्स का ले लेगी, यानी जितना आपने अर्न करा है उसके ऊपर जितना भी टैक्स बनेगा उसी साल में सरकार कलेक्ट कर लेगी। ये रिस्क नहीं लेगी कि बिजनेस बंद हो गया और नेक्स्ट ईयर तक हम आपसे टैक्स ले लेंगे, क्या पता आप कहाँ चले जाओ, तो सरकार ये रिस्क नहीं लेती। पांचवा केस आपको ये बोला जाता है कि अगर कोई बिजनेस बंद होने वाला है तो बंद हो चुका है एक साल के अंदर अंदर, या उसके चांसेस हैं कि वो इस साल के एंड तक बंद हो ही गया है, तो सरकार उसी समय आपसे टैक्स ले लेगी डिसकंटिन्यूड के टाइम में, वो नेक्स्ट ईयर तक वेट नहीं करेगी। इसका ही एग्जाम्पल है, सपोज आपने कोई एक प्रोपराइटर ने बिजनेस ओपन किया और उसका बिजनेस मार्च में, यानी मार्च महीने से पहले ही ख़त्म होने वाला है, यानी नेक्स्ट ईयर तक उसका बिजनेस नहीं जाने वाला है, तो उस केस में SECTION 176 के अंदर असेसिंग ऑफिसर उसको मार्च तक जितनी भी उसने इनकम अर्न करी है, मार्च से पहले पहले उसने जो भी 10 या 11 महीने की इनकम अर्न करी है, वो उसके उसी ईयर में, मतलब जिस साल में उसने वो इनकम अर्न करी उसी साल में उसका टैक्स ले लेगा, वो नेक्स्ट ईयर तक की वेट नहीं करेगा, क्योंकि उसको नज़र आ चुका है कि नेक्स्ट ईयर बिजनेस नहीं चलने वाला, तो वो उसी साल में आपसे पैसे लेकर जो भी टैक्स की अमाउंट बनेगी आपसे वसूल लेगा। तो ये केसेस होते हैं जो इस केस में आते हैं। तो आई होप आपको ये सारे केसेस समझ आ गए होंगे और अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि कौन से ऐसे पांच एक्सेप्शंस हैं जो GENERAL RULE के अगेंस्ट हैं और GENERAL RULE के अलग के, मतलब GENERAL RULE को डिफरेंट बना देते हैं। तो आई होप आपको अगर समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करके जाइएगा, और बिना, बिना किसी देरी के अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो वो भी ज़रूर करिएगा, या फिर नए हो चैनल पे तो भी ज़रूर करके जाइएगा। आपको बहुत सारी नई अपडेट्स इस चैनल से मिलेंगी जो भी आपको बहुत हेल्प करने वाली हैं। That's all for today. Thank you so much दोस्तों, हैव अ नाइस डे।